मेहनत ऐसी करो कि ख्वाब हकीकत में बदल जाए, तुम्हें बताना ना पड़े अपना नाम, आपका काम ही आपकी पहचान बन जाए, आपका काम ही आपकी पहचान बन जाए। जीवन में तीन चीजें बहुत महत्वपूर्ण होती है। नंबर एक है काम, नंबर दो है आराम और नंबर तीन है प्रभु का नाम। ये तीन चीजें बहुत महत्वपूर्ण होती है। हमें जितना ध्यान काम पर देना चाहिए उतना ही हमें आराम पर भी देना चाहिए, और जितना हम आराम पर ध्यान देते हैं उतना ही हमें प्रभु के नाम पर भी ध्यान जरूर देना चाहिए। जब ये तीनों चीजें बैलेंस में आती है तो जिंदगी की राह बिल्कुल आसान हो जाया करती है। भगवान ने हमको 24 घंटे दिए हैं। हम सोचे कि हमें 24 घंटे में कितने घंटे काम के लिए समर्पित करने हैं, कितने घंटे आराम के लिए समर्पित करने हैं और कितने घंटे प्रभु के नाम के लिए समर्पित करने हैं। अगर आपकी उम्र 25 साल से नीचे है तो आपको अपने 10 घंटे पढ़ाई के लिए लगाने चाहिए, 2 घंटे घर के काम के लिए लगाने चाहिए, 8 घंटे आराम के लिए लगाने चाहिए। कितने हुए? 20 घंटे हो गए। फिर 2 घंटे व्यवहारिक कामों के लिए लगाने चाहिए और बाकी बचे 2 घंटे प्रभु के नाम समर्पित करने चाहिए। और अगर आपकी उम्र 25 से ऊपर है और 50 के नीचे है तो आपको अपने जो 10 घंटे जो बच्चे पढ़ाई के लिए समर्पित करते हैं वही आपको 10 घंटे व्यापार के लिए समर्पित करने चाहिए। और अगर आपकी उम्र 50 से ऊपर की ओर बढ़ रही है तो अब आपको अपनी जीवन शैली थोड़ी बदल लेनी चाहिए। जीवन शैली थोड़ी बदल लेनी चाहिए। जो आप 10 घंटे व्यापार के लिए लगा रहे थे उसमें आधा कर दीजिए, 50-50, 5 घंटे व्यापार के लिए लगाइए और 5 घंटे समाज की सेवा के लिए समर्पित कीजिए। और अगर आपकी और थोड़ी उम्र बढ़ रही है तो व्यापार को धीरे-धीरे कम करते जाइए और सेवा और सहयोग को बढ़ाते जाइए। और अगर आपकी उम्र ज़्यादा बढ़ रही है तो दुनियादारी से पूरी तरह से मुक्त हो जाइए और अपने आप को प्रभु की सेवा, साधना और सहयोग के लिए समर्पित कर दीजिए। अगर हम अपनी जीवन शैली को इस तरह से नियोजित करते हैं तो मानकर चलिए आपकी जिंदगी बहुत आनंद से भरी हुई रहेगी। अरे जैसे इंद्रधनुष हमें कितना सुहाना लगता है, वैसे आपकी जिंदगी भी सबको सुहानी लगनी शुरू हो जाएगी। तो मैंने क्या कहा, नंबर 1 काम, नंबर 2 आराम और नंबर 3 प्रभु का नाम। अगर ये तीनों चीजें हमारे जिंदगी में व्यवस्थित रहेगी तो मानकर चलिए खत्म हो जाएगी समस्याएं तमाम। अगर ये तीन चीजें हमारे जीवन में व्यवस्थित आ गई, आज हम समझते हैं कि हम अपनी कार्यशैली को कैसा करें, आर्ट ऑफ वर्क स्टाइल, हमारी कार्यशैली कैसी होनी चाहिए ताकि हम ऐसा काम करें कि हमारे काम से ही हमारी पहचान बन जाए। इसके लिए मैं सबसे पहला निवेदन करूंगा, आप जो भी करें, आप जो भी करें पूरे मन से करें, पूरे दिल से करें। पहला सूत्र अपने जीवन में हमेशा याद रखें कि मैं जो भी करूंगा पूरे मन से करूंगा, पूरे दिल से करूंगा। आप क्या करते हैं ये महत्वपूर्ण है, लेकिन आप कैसे करते हैं ये उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। आप क्या करते हैं ये तो महत्वपूर्ण है, लेकिन आप कैसे करते हैं ये उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो हमें इस बात पर सदा ध्यान देना चाहिए कि मैं जो काम कर रहा हूं वो कैसे कर रहा हूं। अरे जिंदगी में इतनी शिद्दत से निभाओ अपना किरदार, जिंदगी में इतनी शिद्दत से निभाओ अपना किरदार कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहे, पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहे। हमारी जिंदगी ऐसी होनी चाहिए, हमारी कार्यशैली ऐसी होनी चाहिए। एक घटना बताना चाहूंगा। एक महानुभाव राजस्थान से पालीताना तीर्थ की ओर यात्रा करने के लिए गए, पालीताना तीर्थ के दर्शन करने के लिए, शत्रुंजय के दर्शन करने के लिए गए। और जब वो नीचे से ऊपर तीर्थ यात्रा के लिए चढ़ रहे थे, तभी उन्होंने वहां पर देखा कि अनेक डोली वाले भी लोगों को डोली में बिठा बिठा के ऊपर यात्रा के लिए ले जा रहे थे। और उस महानुभाव ने अनेक सारे डोली वालों को देखा तो मन में एक जिज्ञासा पैदा हुई और उन्होंने एक डोली वाले से पूछा, भैया कैसे हो? क्या पूछा? भैया कैसे हो? तो डोली वाले ने कहा, अरे क्या बताऊं, मेरे जीवन में तो इतने छाती कोटे हैं, मेरे जीवन में तो इतनी माथा फोड़ियां हैं, दिन रात मुझे यहां पर तलना पड़ता है, दिन रात मेहनत करनी पड़ती है। अरे ऐसा जीने से तो अच्छा है कि मैं मर जाता। क्या जवाब दिया? मेरी जिंदगी में इतने छाती कोटे, इतनी माथा फोड़ियां, इतनी दिन भर खींचा तानी गदा तानी है कि इससे अच्छा था तो कि मैं मर जाता। ये सुनकर के वो महानुभाव चौंके। फिर वो थोड़े आगे बढ़े तो एक दूसरी डोली वाले से पूछा, भैया कैसे हो? तो उन्होंने कहा, क्या बताऊं, हमें तो दिन भर यहाँ पर मेहनत करनी पड़ती है, शाम को जो थोड़ा मिल जाता है उससे हमारा गुजारा चल जाता है। फिर तीसरे एक और डोली वाले से पूछा कि भैया क्या हालचाल है, कैसी जिंदगी चल रही है? तो उसने कहा, अरे क्या बताऊं, मैं तो बड़ा आनंद में हूं, मैं तो बड़ा आनंद में हूं। अरे दुनिया भर के लोग यहाँ पर दर्शन करने के लिए आते हैं और परमात्मा की कैसी कृपा की, उसने तो मेरा जन्म ही यहीं पर पैदा कर दिया। अरे मैं बड़ा किस्मत वाला हूं कि रोज रोज यात्रियों की सेवा करने का मुझे सौभाग्य मिल रहा है, पुण्य लाभ मिल रहा है, और दादा की यात्रा तो फ्री में ही रोज हो रही है। ये सुनकर के वो महानुभाव बड़े आनंदित हुए, बड़े हर्षित हुए और उनको जीवन जीने की कला सीखने को मिल गई कि अपना काम कैसे करना चाहिए। तीन लोग एक ही जगह काम कर रहे हैं और एक ही तरह का काम कर रहे हैं, लेकिन आपको समझ में आया फर्क कहां पर है? फर्क कहां पर है? हम क्या करते हैं ये महत्वपूर्ण है, लेकिन हम कैसे करते हैं ये उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। एक व्यक्ति वही काम कर रहा है लेकिन उसको दुर्भाग्य मान करके कर रहा है, दूसरा व्यक्ति वही काम कर रहा है लेकिन उसको भाग्य मान करके कर रहा है, और तीसरा व्यक्ति भी वही काम कर रहा है लेकिन उसको सौभाग्य मान करके कर रहा है। तो हम काम कैसे करते हैं ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसलिए अपनी कार्यशैली पर हमें ध्यान देना चाहिए कि हम काम कैसे करते हैं। काम तीन तरह के होते हैं, कार्य करने की तीन तरह की शैली होती है। नंबर एक है हार्ड वर्क, नंबर दो शार्प वर्क और नंबर तीन स्मार्ट वर्क। दिमाग में ले लीजिए, बहुत काम की बात है, आपकी जिंदगी भर काम आएगी। नंबर एक हार्ड वर्क यानी कठोर मेहनत, नंबर दो शार्प वर्क यानी सटीक मेहनत, और नंबर तीन स्मार्ट वर्क यानी श्रेष्ठ मेहनत। नंबर एक कठोर मेहनत, नंबर दो सटीक मेहनत और नंबर तीन श्रेष्ठ मेहनत। तो हम जो भी काम करें हमारा हर काम बोलना चाहिए। हम जो भी करें हमारा हर काम बोलना चाहिए, और वो तभी होगा जब हम अपने काम को हार्ड वर्क से शार्प वर्क में बदलेंगे और शार्प वर्क को स्मार्ट वर्क में बदलेंगे, तभी हमारा काम ही हमारी पहचान बन पाएगा। एक उदाहरण से समझते हैं कैसे होता है हार्ड वर्क, शार्प वर्क और स्मार्ट वर्क। जैसे एक गधे को हमें अपने घर ले जाना है, लेकिन वो गधा चलने के लिए तैयार नहीं है, तो हम क्या करेंगे, उस गधे को खींचेंगे। हम उस गधे को खींचेंगे, खींचेंगे, खींचेंगे और खींच खींच के उसको अपने घर ले जाने की कोशिश करेंगे, तो हमारा हाल भी खराब हो जाएगा और गधे का हाल भी खराब हो जाएगा। दस कदम चलेंगे फिर मन में आएगा अरे छोड़ो इस गधे को, कौन माथा पड़ी में हाथ डाले। तो ये हुआ हार्ड वर्क यानी गधे को खींच खींच के घर ले जाना। और दूसरा है कहीं से अच्छी सी घास लेकर के आ जाइए, घास का बंडल, और उस गधे को दिखाइए, तो उस घास के चक्कर में गधा अपने आप आपके पीछे पीछे आना शुरू हो जाएगा। ये है शार्प वर्क। लेकिन स्मार्ट वर्क इससे एक कदम और आगे है कि आप घास के बंडल को, घास के बंडल को गधे पर एक लकड़ी बांध दीजिए, लंबी लकड़ी, और लकड़ी के उस किनारे पर घास का बंडल टंगा दीजिए और आप गधे के ऊपर बैठ जाइए, तो गधा घास को देखता हुआ चलता जाएगा और वो घर पहुंच जाएगा। और खास बात यह कि आपको भी आराम से घर पहुंचा देगा, आपको भी आराम से घर पहुंचा देगा। तो ये तीन तरह के वर्क होते हैं। तो हमें भी अपने इस बात को दिलो दिमाग में रखनी चाहिए कि जो मैं कर रहा हूं वो कैसा वर्क है, जो मैं कर रहा हूं वो कैसा वर्क है। अगर आप केवल हार्ड वर्क करेंगे तो आपको 10 घंटे, अगर आप हार्ड वर्क करेंगे तो आपको केवल 10 घंटे का ही परिणाम मिलेगा। और अगर आप शार्प वर्क करेंगे तो आपको 10 घंटे में 12 घंटे का परिणाम मिलेगा। लेकिन अगर आप स्मार्ट वर्क करेंगे तो आपको 10 घंटे मेहनत में 15 घंटे का परिणाम मिलेगा, 15 घंटे का परिणाम मिलेगा। तो हम सोचिए कि हम किस तरह से काम करते हैं। काम करने में ही तो फर्क होता है। एक काम किसी के लिए पांव की बेड़ी बन जाता है और वही काम किसी दूसरे के लिए स्वर्ग का द्वार बन जाया करता है। आपको मालूम है कबीरदास जी, कबीरदास जी चदरिया को बुनते बुनते ही प्रभु में मगन हो जाया करते थे। रैदास जी चमड़े के जूते बनाते बनाते ही उन्होंने आत्म तत्व को उपलब्ध कर लिया था। और पूर्णिया श्रावक, पूर्णिया श्रावक जो रुई काटने का काम किया करते थे, लेकिन उस काम में ही वो डूबते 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 सामयिक के रूप में प्रसिद्ध हो गए। और श्रीमद राजचंद्र जी गृहस्थ में रहते हुए भी साधना के शिखर पर पहुंच गए और सबके लिए आदर्श बन गए। तो हम कहां पर रहते हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है, हम कैसे जीते हैं ये उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर हम अपनी जीवन शैली को बेहतर बना लेते हैं तो आप गृहस्थ में रहकर भी शिखर को छू सकते हैं, और अगर आपकी जीवन शैली ठीक नहीं है तो आप संत बन करके भी वहीं के वहीं रह जाते हैं। तो इसलिए हमारा हर काम बोलना चाहिए। जैसे आप खाना बना रहे हैं तो खाना बनाने में भी इसको जोड़िए। एक तो होता है कि खाना बना लिया और बना करके छोड़ दिया, ये आपका हार्ड वर्क है। अब इसको शार्प कैसे बनाएं? खाना बनाने के बाद उसको चखिए कि खाना बराबर बना है कि नहीं बना है। अगर उसमें थोड़ी सी मिस्टेक है तो उसको वापस बिल्कुल एकदम प्रॉपर कर दीजिए। और उसको ये तो कर दिया, अब उसको और स्मार्ट वर्क कैसे बना सकते हैं? जब आप खाने को परोसे ना तो इतने मुस्कुराते हुए, इतनी प्रसन्नता से खाने को परोसिए तो जो खाना खाएगा ना वो उंगलियां चाटता रह जाएगा और खाना खाने के बाद कहेगा अरे वाह क्या खाना बनाया है, मजा आ गया। तो ये है, खाना आपने बना के छोड़ दिया तो उससे आपको पूरा परिणाम नहीं मिल पाएगा। अगर आप खाने को भी स्मार्ट वर्क बना लेंगे तो वो भी लोगों के लिए एक आदर्श काम बन जाएगा। तो कोई भी काम करें, वो हमारा काम बोलना चाहिए और उसका हमें रिजल्ट मिलना चाहिए। अगर उसका काम का अगर हमें रिजल्ट मिलता है, हम हर काम को सक्सेस बना लेते हैं, तो समझना वो हमारा काम ही स्मार्ट वर्क हो जाएगा। एक व्यक्ति ने अपनी पत्नी से कहा, अरे ये कैसा खाना बनाया, तुझे खाना बनाना नहीं आता है, कोई खाने में स्वाद ही नहीं है, कोई खाने में स्वाद ही नहीं है। पत्नी ने कहा लगता है पुलिस को फोन करना पड़ेगा। उसने कहा क्यों? क्योंकि मुझे लगता है कि आपको कोरोना रोग हो गया है, कोरोना में स्वाद का पता नहीं चलता है। तो प्लीज अपनी कार्यशैली को बेहतर बनाइए। जैसे आप व्यापार कर रहे हैं तो व्यापार में भी इस सूत्र को फॉलो कीजिए। एक तो होता है कि आप खुद लगे हुए हैं, दिन रात लगे हुए हैं, ये तो हार्ड वर्क है, लेकिन आप अपने कर्मचारी को समझाइए, अपने अधीनस्थ व्यक्ति को समझाइए, अपने मित्रों को उस काम को समझाइए और एक टीम बना करके काम कीजिए, तो आपको सफलता और जल्दी मिल जाएगी। जैसे आपके यहाँ कोई कर्मचारी काम कर रहा है, एक तो आप उसको बार बार डांट रहे, अरे थाने करने को नहीं आवे, अरे यूं कर दियो, अरे यूं कर दियो, यूं कर दियो, तो आप कभी सफल नहीं हो पाएंगे। अपने कर्मचारी को भी काम करने का तरीका बताइए कि बेटा काम ऐसे किया जाता है और जरूरत पड़े तो आप खुद भी वो काम करने के लिए तैयार हो जाइए। अगर आप मिलजुल कर काम करेंगे तो आपकी सफलता का ग्राफ और ज़्यादा बढ़ जाएगा। इस सूत्र को हर जगह जोड़ने की जरूरत है। जैसे अगर मैं बोल रहा हूं तो इसमें भी मुझे इस सूत्र को बोलने की जरूरत है। एक तो है कि बस बोल दिया और चुप हो गए, दूसरा होता है कि मैं जो बोल रहा हूं उसको मैं कैसे स्मार्ट बनाऊं कि बोलने के बाद मुझको भी लगे कि वाह क्या शानदार मैंने बोला है, और जिन्होंने सुना है उनको भी लगे अरे वाह मजा आ गया सुन करके। तो इस सूत्र को उसमें भी डालने की जरूरत है। जैसे हजारों संत प्रवचन देते हैं और हमारे गुरुदेव भी प्रवचन देते हैं, लेकिन जब लोग गुरुदेव को सुनते हैं तो इसमें ही मगन हो जाते हैं और सुनने के बाद लगता है अरे यार मजा आ गया। क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उन्होंने केवल अपने प्रवचन को बोलने तक ही सीमित नहीं किया, उन्होंने उस काम को भी स्मार्ट स्मार्ट रूप में ढाल दिया, इसलिए आज लोगों के दिलों में वो राज कर रहे हैं। तो जैसे आप सामायिक भी करते हैं तो उसमें भी इस बात का गौर कीजिए कि मेरी सामायिक और कैसे श्रेष्ठ बन सकती है। अगर आप माला भी फेरते हैं तो उसमें यह सोचिए कि मैं माला किस तरह से फेरूं कि वो मेरे लिए स्मार्ट बन जाए। अगर आप ध्यान भी करते हैं तो सोचिए कि मैं ध्यान किस तरह से करूं कि वो मेरे लिए परिणामदायी बन जाए। हर चीज में, चाहे बोलना हो, चाहे लिखना हो, चाहे कुछ करना हो, हर काम इस सूत्र को आप फॉलो कीजिए तो देखिए आपका हर काम निखरना शुरू हो जाएगा, हर काम बोलना शुरू हो जाएगा। अरे काम करो ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा।
काम करो ऐसा कि दुनिया भी करना चाहे आपके जैसा। दो तरह की चीज होती है, एक तो हमें पहचान से काम मिलता है, एक तो हमें पहचान से काम मिलता है, और दूसरा होता है काम ही हमारी पहचान बन जाता है। तो हमारा काम ऐसा होना चाहिए कि काम ही हमारी पहचान बन जाए। हम लोगों की कॉपी ना करें, वरन लोग हमारी कॉपी करना शुरू कर दे। समझ लेना, जिस दिन लोग आपके काम की कॉपी करने लग जाए उस दिन समझ लेना आपने स्मार्ट वर्क करना शुरू कर दिया है। भारत के लोगों की क्या विशेषता कहो या क्या उनकी खामी कहो, वो कॉपी करते हैं। क्या करते हैं? कॉपी करते हैं। विदेश में कोई चीज बनी है तो उसकी कॉपी करेंगे। केवल कॉपी मत कीजिए। हमारे बचपन में कहा जाता है ना कि नकल करो तो नकल में भी अक्कल लगाओ, नकल में भी अक्कल लगाओ। नकल में अक्कल नहीं लगाओगे तो कभी जीवन में सक्सेस नहीं हो पाओगे। आपने वो बंदर की कहानी सुनी होगी बचपन में, बंदर और टोपी वाले की कहानी सुनी है? बंदर और टोपी वाला। एक टोपी वाला टोपी बेचने का काम करता था, रोज शहर में टोपियां बेचने के लिए जाया करता था और वापस अपने गांव आ जाया करता था। एक बार गांव आते हुए उसको बीच में बहुत थकान महसूस हुई तो वो पेड़ के नीचे सो गया और उस पेड़ के ऊपर बहुत सारे बंदर थे। बंदर नीचे आए और उसकी सारी टोपियां लेकर के चले गए। फिर उसने क्या फार्मूला अपनाया? क्या फार्मूला अपनाया? उसको मालूम था कि बंदर नकलची होते हैं, कॉपी करते हैं, तो उसने अपने सिर पर जो पहनी हुई टोपी थी उसको ग्राउंड में फेंक दिया। तो सारे बंदरों ने भी नकल करते हुए सारी टोपियां ग्राउंड में फेंक दी। उसने टोपियों को इकट्ठा किया और वो रवाना हो गया। ये तो आपने सुना होगा, मैं इसके आगे का पार्ट सुनाता हूं। और वो व्यक्ति जब घर पे गया तो उसने अपने बेटे को ये कहानी सुनाई कि बेटा बेटा आज मेरे साथ ऐसा हुआ, तू भी बड़ा होगा और टोपियां बेचने का काम करेगा, अगर तेरे साथ भी ऐसा हो कभी खुदा ना खास्ता तू पेड़ के नीचे सोया हुआ हो और तेरी टोपियां बंदर ले जाए तो क्या करना, ये फार्मूला अपना लेना। बेटे ने कहा ठीक है पापा जी। और जब बेटा बड़ा हुआ तो उसने भी टोपियां बेचने का काम शुरू किया और उसके जीवन में भी वही घटना घटी। वो भी थकान के चलते पेड़ के नीचे सोया और पेड़ पर थे बंदर, बंदर नीचे आए और उसकी सारी टोपियां ले गए। तो उसने पापा जी का फार्मूला याद किया और अपनी टोपी ग्राउंड में फेंकी, ये सोच करके कि बंदर भी टोपियां ग्राउंड में फेंकेंगे और मैं इकट्ठा करके चला जाऊंगा। लेकिन हुआ ये कि ऊपर से एक बंदर आया और उसने जो ग्राउंड में टोपी फेंकी थी उसको भी पकड़ के और वो भी वो टोपी भी लेकर के चला गया। तो वो सोचने लगा, अरे ये क्या हुआ, पापा जी ने तो कुछ और कहा था और यहाँ पर तो कुछ और ही हो गया। जो बंदर टोपी ले गया वो वापस नीचे आया और उस लड़के के गाल पर जोर से तमाचा मारा। वो हिल गया कि अरे ये क्या। बंदर ने कहा, तू क्या समझता है कि तेरे पापा ने तुझे ये कहानी सुनाई थी, हमारे पापा ने भी हमें ये कहानी सुनाई थी, हमारे पापा ने भी हमें ये कहानी सुनाई थी। तो केवल कॉपी, केवल नकल मत कीजिए, नकल में थोड़ी अकल जरूर लगाइए। वो अपने साथ में थोड़ा खाना लेकर के आता और खाना वो बंदरों को देता, तो बंदर अपने आप उसके पास आ जाते और टोपियों को आराम से इकट्ठा कर सकता था। कहने का मतलब कॉपी मत कीजिए, नकल में भी अक्ल लगाइए और अपने काम को श्रेष्ठ बनाने की कोशिश कीजिए, काम को बेहतर बनाने की कोशिश कीजिए, अपने काम को स्मार्ट बनाने की कोशिश कीजिए। अगर हम अपने हर काम को स्मार्ट बनाएंगे, हर काम को बेहतर बनाएंगे, हर काम को श्रेष्ठ बनाएंगे, तो मानकर चलिए आने वाले कल में सफलता हमारे पांव छूनी शुरू हो जाएगी। तो आप कोई भी काम करें, एक्स वाई जेड, आप क्या करते हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है, आप कैसे करते हैं ये महत्वपूर्ण है। तो अपने इस सूत्र को, अपने इस मंत्र को अपने दिलो दिमाग में हमेशा बना करके रखिए कि मैं जो भी करूंगा कैसा करूंगा, मैं जो भी करूंगा स्मार्ट तरीके से करूंगा, जो भी मैं करूंगा श्रेष्ठ तरीके से करूंगा, चाहे छोटे से छोटा काम हो या फिर बड़े से बड़ा काम हो, हर काम को मैं स्मार्ट तरीके से करूंगा। अरे चलो ऐसे कि निशान बन जाए, करो ऐसे कि पहचान बन जाए। जीवन तो सभी जीते हैं, आप जीवन को ऐसे जिए कि सबके लिए मिसाल बन जाए।